नमस्कार my dear friend, मैं हनुमान साई मीणा स्वागत करता हूं आपके अपनी YouTube channel RBSE with HSM में। इससे पूर्व वीडियोस में हमने class twelfth biology chapter first पुष्पी पादपों में लैंगिक प्रजनन sexual reproduction in flowering plants के अंतर्गत पुष्प की संरचना की बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली थी। इस वीडियो में हम बात करेंगे पुष्प की संरचना के जनन अंगों के बारे में। ये हमारा इसके संदर्भ में दूसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया गया है, जिसकी सहायता से आप उस वीडियो का अवलोकन कर सकते हैं। इस वीडियो में हम पुष्प की बेसिक स्ट्रक्चर से आगे की ओर जो एडवांस रूप में है बढ़ रहे हैं। इस चैप्टर में हम तीन टॉपिक्स को यहाँ पर कवर करेंगे। पहला टॉपिक रहेगा पुंकेसर की संरचना, परागकोश की संरचना, लघु बीजाणुधानी की संरचना। लघु बीजाणुधानी से संबंधित विभिन्न प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। तो प्रारंभ करते हैं आज का पहला जो टॉपिक है पुंकेसर। पुंकेसर की अगर हम बात करें तो पुष्प का जो नर जनन अंग है वो पुंकेसर होता है, और पुंकेसर एक या एक से अधिक मिलकर क्या बनाते हैं, पुमंग बनाते हैं। विभिन्न पुष्पी जो पादप होते हैं उनमें पुंकेसर की संख्या, लंबाई और स्थिति अलग-अलग होती है। प्रत्येक जो पुंकेसर होता है वो तीन जो भाग है उनसे मिलकर बना होता है, जिसमें पहला पुतंतु, दूसरा योजी और तीसरा है परागकोश। इस डायग्राम में भी हम इनका अवलोकन कर सकते हैं। ये जो पतली धागेनुमा लंबी जो संरचना होती है इसे हम क्या कहते हैं, पुतंतु कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम, पुतंतु कहते हैं, यानी फिलामेंट्स के नाम से हम जानते हैं। कनेक्टिव की अगर हम बात करें तो पुतंतु का जो शीर्ष भाग है इसे क्या कहते हैं हम, पराग कोश कहते हैं। क्या नाम दिया हमने इसको, पराग कोश। परागकोश और पुतंतु जिस स्थान पर जुड़ते हैं उस भाग को हमने क्या नाम दे दिया यहाँ पर, योजी या कनेक्टिव कहते हैं। अब वन बाय वन हम इनके बारे में यहाँ पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे पुतंतु के बारे में। तो लंबी, पतली और धागेनुमा संरचना होती है। पुतंतु का जो समीपस्थ सिरा है ये पुष्प के पुष्पासन या पुष्पदल से जुड़ा होता है। तो ये पुतंतु का आधार भाग होता है, ये किससे जुड़ा होता है, जो पुष्पासन होता है उसके साथ में यहाँ पर जुड़ा हुआ मिलेगा। ये अंडाशय है और यहाँ इस भाग से ये क्या होगा, जुड़ा हुआ रहता है। अब बात करेंगे हम योजी के बारे में। तो परागकोश तथा पुतंतु को जोड़ने वाली जो संरचना उसे क्या कहते हैं हम, योजी कहते हैं। और ये कैसा ऊतक होता है, बंदे ऊतक होता है।
परागकोश की अगर हम बात करें तो पुंकेसर के सीड्स पर पाई जाने वाली घुंडीनुमा तथा द्विपाली संरचना परागकोश कहलाती है। यह पुंकेसर की जननक्षम संरचना होती है, क्योंकि इसी भाग में क्या पाई जाती है, लघु बीजाणु धानी पाई जाती है, जिनमें परागकणों का निर्माण होता है। तो ये परागकोश है, यह कैसी संरचना है, जननक्षम संरचना होती है। इस डायग्राम के द्वारा हम और अधिक जानकारी यहाँ पर ले सकते हैं। ये पुष्प की जो स्ट्रक्चर दी गई है, इसके बारे में हमने पूर्व वीडियोस में चर्चा की है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया गया है। ये जो स्ट्रक्चर है ये किसका निर्माण करती है, पुंकेसर का निर्माण करती है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः पुंकेसर हैं, और ये छः पुंकेसर मिलकर किसका निर्माण करते हैं, जायांग पुमंग का निर्माण करते हैं, जो कैसा है, नर जननांग कहलाता है। जो क्या है, नर जननांग कहलाता है। नर जननांग की यहाँ पर परागकोश होगा, ये वाला भाग पुतंतु होगा, और इनको जोड़ने वाली जो संरचना वो क्या कहलाती है, योजी कहलाती है। एक अनुप्रस्थ काट अगर हम देखें तो इस तरह से हमें ये दिखाई देगा, जिसमें पोलन ग्रेन है, पोलन सेक है, और यहाँ पर जो स्फुटन रेखाएं हैं वो हमें देखने को मिलती है, और ये फिलामेंट होता है, इस तरह से हम देख सकते हैं। अब बात करेंगे हम परागकोश के बारे में। परागकोश की यहाँ पर तीन डायग्राम्स के माध्यम से हम समझेंगे। आवर्ती बीजी यानी पुष्पी पादपों में परागकोश कैसा होता है, द्विगुणित यानी टू एन होता है। प्रत्येक पाली में दो कोष्ठ होते हैं, तो यहाँ पर कितने कोष्ठ होते हैं, दो कोष्ठ होते हैं, अर्थात द्विकोष्ठी होता है। दोनों पालियां एक गहरी खांच द्वारा अलग रहती है, तो ये गहरी खांच है, इसके द्वारा कैसे रहते हैं, ये अलग रहते हैं। तो इस तरह से हम इनका अवलोकन कर सकते हैं। प्रत्येक परागकोश यानी Anther lobe पाली में दो कोष्ठ होते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं हम, लघु बीजाणुधानी माइक्रो microsporangia या परागधानी कहते हैं। तो यहाँ पर हम इनको देख सकते हैं, यहाँ पोलन सेक है और इनके अंदर ये कैसी होती है, लघु बीजाणुधानियाँ होती है। तो यहाँ पर हम microsporangia है, इनका अवलोकन कर सकते हैं। लघु बीजाणुधानी में जनन के द्वारा अगुणित लघु बीजाणु या पराग कणों का निर्माण होता है। तो जारसूत्री विभाजन के माध्यम से क्या बनते हैं, अगुणित लघु बीजाणु बनते हैं। इन्हें क्या कहते हैं हम, परागकण कहते हैं। आगे जाकर किसका निर्माण करते हैं, परागकणों का निर्माण करते हैं। एक पाली में दो परागधानियां यानी पोलन सेक होते हैं, अतः एक परागकोश में चार परागधानियां होती है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं ये जो भाग है इसमें कितनी लघु बीजाणुधानियाँ होगी, परागकोश चार जो लघु बीजाणुधानियाँ पाई जाएगी, और जिनमें क्या बनते हैं, परागकण बनते हैं। लघु बीजाणुधानी की संरचना बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, 2024 जो बोर्ड एग्ज़ाम है उसके संदर्भ में। इसके अलावा नीट और अन्य जो एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें भी यहाँ से जो है प्रश्न पूछा जाता रहा है। परागकोश के जो अनुप्रस्थ काट है इसको हम इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ से जो कटा, इस पर अगर कट लगाते हैं अनुप्रस्थ तो यहाँ पर इस तरह की जो बेसिक स्ट्रक्चर वो निकल कर आती है। लघु बीजाणुधानियाँ वृत्ताकार रूप में हमें दिखाई देती है। इसके दो मुख्य भाग हम देख सकते हैं। पहला है लघु बीजाणुधानी भित्ति जिसे कहते हैं माइक्रोस्पोरेंजियल वॉल, और बीजाणुजन ऊतक जिसे कहते हैं स्पोरोजीनस टिश्यू। सबसे पहले हम बात करेंगे बीजाणु भित्ति के बारे में। लघु बीजाणुधानी की भित्ति सामान्यतः चार भित्ति परतों से बनी होती है। ये परतें परिधि के केंद्र की ओर एक निश्चित क्रम में व्यवस्थित रहती। ये भित्ति परतें निम्न है। तो हम डायग्राम में भी अवलोकन कर सकते हैं। एपिडर्मिस, एंडोथीसियम, मिडिल लेयर और टेपिटम। सबसे पहले आती है एपिडर्मिस जिसे हम बाह्य त्वचा कहते हैं, या अंतर्भित्ति जिसे हम एंडोथीसियम कहते हैं, मध्य परत जिसे हम मिडिल लेयर कहते हैं। इसके बाद आता है टेपिटम। तो ये चार परतें हैं और इनका क्रम पूछ लिया जाता है। क्रम कैसा होगा? परिधि से केंद्र की ओर, परिधि की ओर है बाह्य त्वचा, उसके पश्चात अंदर की ओर जा रही है अंतःभित्ति, मध्य परत और टेपिटम। टेपिटम बहुत इंपॉर्टेंट है। बाह्य त्वचा ये लघु बीजाणुधानी की सबसे भारी परत होती है। कोशिकाएं अरीय रूप से सुदीर्घित होती है। बाह्य त्वचा एकल परत के रूप में उपस्थित रहती है। तो डायग्राम में भी हम इसका अवलोकन कर सकते हैं। तो यहाँ पर एकल परत के रूप में, तो ये पहली परत है जिसे हमने नाम दिया है एपिडर्मिस। एकल परत है तो ये कैसी होगी? कोशिकाओं की अरीय रूप से सुदीर्घित होगी। अरीय का मतलब है इस टाइप में यह रहेगी। तो यहाँ पर ये केवल एकल परत के रूप में पाई जाती है और इसे हमने क्या नाम दिया? हमने बाह्य त्वचा। क्या नाम दिया हमने इसको? बाह्य त्वचा कहा है। तो डायग्राम में भी हम इसका अवलोकन कर सकते हैं। सुदीर्घित होती है यानी जिसकी लंबाई तो हो अधिक और चौड़ाई हो कम। तो ये कैसी होगी? इस टाइप में रहेगी, जिसकी लंबाई तो ज़्यादा होगी और चौड़ाई क्या होगी? कम होगी। सबसे बाहरी परत है तो हम देख सकते हैं यहाँ ये सबसे बाहरी जो परत है पराग लघु बीजाणुधानी की संरचना है, अगर देखते हैं परागकोश में तो ये सबसे बाहरी परत रहेगी, एकल परत के रूप में उपस्थित होती है।
अब बात करेंगे हम अंतः भित्ति के बारे में। एंडोथीसियम कहते हैं इसको हम। बाह्य त्वचा के भीतर उपस्थित भित्ति परत होती है जिसकी कोशिकाएं अरे रूप से सुदीर्घित होती है। तो ये एपिडर्मिस है और एपिडर्मिस के अंदर का जो पार्ट होगा ये क्या होगा, इस भाग को हम क्या कहते हैं, एंडोथीसियम कहते हैं। क्या नाम दिया हमने इसको, एंडोथीसियम अंतः भित्ति। ये भी कैसी होती है, एकल परत के रूप में उपस्थित होती है। मध्य परत, मिडिल लेयर, अंतःभित्ति के ठीक नीचे मध्य परत, ये कितनी होंगी, एक से तीन पंक्तियों में उपस्थित रहती है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं वन, टू और थ्री, इस तरह से हम एक से लेकर तीन परतों के रूप में ये पाई जा सकती है। टेपिटम है तो लघु बीजाणुधानी की सबसे भीतरी परत होती है। इस परत की कोशिकाएं सघन जीव द्रव्य से भरी होती है तथा बड़े केंद्रक वाली होती है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो टेपिटम की जो सेल्स होती है इनका जो केंद्रक है वो कैसा होता है, बड़ा होता है और ये बड़े केंद्रक वाली होती है और सबसे भीतर की ओर उपस्थित रहती है। और जो कोशिका द्रव्य होता है वो कैसा होता है, सघन होता है, गाढ़ा होता है। अब बात करेंगे हम बीजाणुजनन ऊतक के बारे में, स्पोरोजीनस टिश्यू। परागकोश जब अपरिपक्व होता है तब घने जीवद्रव्य युक्त तथा बहुस्तरीय भित्ति द्वारा परिबद्ध कोशिकाओं का समूह क्या कहलाता है, बीजाणु जन ऊतक कहलाता है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर इस डायग्राम में स्पोरोजीनस टिश्यू, तो ये अंदर की तरफ मिलेगा जब ये कैसा होता है, परागकोश अपरिपक्व होता है। लघु बीजाणुधानी के केंद्र में स्थित होता है। बीजाणुजनन कोशिकाएं नियमित विभाजन द्वारा द्विगुणित लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं का निर्माण करती है। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा जा सकता है कि द्विगुणित लघु बीजाणु मातृ कोशिकाओं का निर्माण करने वाली कोशिकाओं नाम क्या है, तो बीजाणु जनन ऊतक कहते हैं। अब बात करेंगे हम लघु बीजाणुधानी की भित्ति परतों के क्या कार्य है। सबसे पहला कार्य है, हम बात करेंगे बाह्य त्वचा, अंतर्भित्ति तथा मध्य परत का। तो ये क्या करेगी, परागकणों के संरक्षण तथा परागकोश के स्फुटन में सहायक होती है, जिससे परागकण मुक्त होते हैं। तो ये क्या करेगी, जो परागकोश होता है उसका स्फुटन होता है तो उस, उसमें सहायता करेगी। इसके अलावा क्योंकि इसके अंदर किसका निर्माण होता है, लघु बीजाणुधानी में परागकोश जो भित्तियाँ होती है यहाँ पर किसका निर्माण होता है, पराग कणों का निर्माण होता है। परागकणों का संरक्षण प्रदान करना ये इनका मुख्य जो है कार्य यहाँ पर रहता है। इंपॉर्टेंट कार्य है टेपिटम कोशिकाओं का, तो विकासशील परागकणों को क्या करती है, पोषण प्रदान करती है।
तो यहाँ पर हम इनके कार्यों के बारे में चर्चा हमने की। तो आशा करूँगा कि ये जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी एवं महत्वपूर्ण रहेगी। आपने यह वीडियो कंप्लीट देखा, पूरा देखा, ध्यानपूर्वक देखा और आपने इससे कुछ सीखा, इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, आपने इससे कुछ ज्ञान प्राप्त किया है, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि इस तरह की जो वीडियोज़ हैं वो हम आगे भी लेते लेकर आते रहें। आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है आगे वीडियो बनाने के लिए। नेक्स्ट वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आशा करूंगा कि जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी उपयोगी रहेगी। अगर आपका कोई टॉपिक है जिसके बारे में आप और अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में उस टॉपिक का बारे में अवश्य लिखें। नेक्स्ट वीडियो में हम उस टॉपिक को भी कवर करने का प्रयास करेंगे। तो फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहे RBSE with hsm के साथ। जय हिंद, जय भारत।